नास्ते दोस्तो गूद आफ्टरनून आज में बनाऊंगी प्राउन्स पोलाओ उसके लिए क्या क्या इंगेंस चाहिए पहले मैंने 300 ग्राम चावल लिया बास्मति जाइस जींगा मचली एक पाऊ अब ज्यादा भी दे सकते हो अच्छा बनेगा और खरे मसले में घरम मसला बड़ी लाइची दो लिया दो लंग और ये दाट चिनी नमक हल्दी पाऊडर करा मसला चौक के लिए सफिर जीडा लाल मिर्च पाऊडर प्याच आद्रक और हडी मिर्ची में चॉप कर लूँगी उसके बाद दिखाऊंगी साबूत कितना चाहिए इस रेशियो के लिए म और पानी चाहिए इसमें बन जाएगा मैंने कराई में तेल ले दिया ठीक है क्योंकि ये जो प्रॉंस या जिंगा मचली इसको प्षाई करना है थोड़ा हल्दी बड़ा पहले देना है ज्यादा मत दीजिए और थोड़ी सी नमाक देखे इसको अच्छी तरह से मिलाइए ये प्रॉंस में मैंने हल्दी नमाक लगा दिया रिखे ये हो गया गादा मत ठाई करिया लेकिन अच्छा देने से बड़ा आए अच्छा नहीं लगा प्राई करना जरूरी हो देखे पुकर में मैंने सफेट तेल दिया अगर आप चाहो तो पुरा देसी घी से भी कर सकते म मैंने एक चमच घे भी दे रही है अच्छा प्रेवाय है वितेल गड़म हो गया ये चौप जो लाउंग इलाइची दाच्ची नी सब दे दीजिए उसके बाद सफेज जीरा दे दीजिए प्याज आद्रा और हडी मिर्ची मैंने चौप करके लाई हूँ चौपर में आप चाकु से भी कर सकते जिसना बारी खोला ना फोला तो इतना आफ्टा है ठोड़ी सी नमक भी दिए कारण ये है प्याज में से पानी निखलेगा निकल जाएगा तो प्याज जल्दी शाई ह जाएगा तो लाल-लाल करके इसको ठाई चलाएगा देखिए लाल-लाल हो गया अभी ये जो केसाब थोरा सा ये आप टेल के उपर उसके बाद हल्दी बाटत देजिए हमेशा तेल के उपर ही दीजिएगा फिर पलार अच्छा आएगा तो तीखा होने सा अच्छा लगएग देके मसला को अच्छी तरह से बुझें जयाई बराकाथीजिंगे अभी चावाल देना है चावाल धो के खुरा च्छानी में देके रखिए जुख जाएगा तो बनाने में अच्छा होगा और खिला खिला बनेगा अभी नयाप देना है आपको थोरा प्याज में है जिंग अच्छी तरह से इसको ठाई करिए दो मिनिट थोड़ा होने दिए यह जो मच्छी रॉंस यह देव दिए देखे थुरा वर मिलाईए 300 ग्रम चावल के लिए मतला 300-400 प्रांसो में से बढ़िया होता है अधा के लोगे आप देश सकते हो अभी यह फ्राई हो गया चार कप करने दिएगा यह मांगडा है नॉर्माल कपसे पुरा बढ़ा है इसलिए मैं बार बासे में ही दे गए तीन चार एक सीटी होने तक आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मैंने प्रांस पुलाव बना लिया बने के साथ पी कर दिया और इसके साथ सलात कर दिया ज़रूर सलात खाईए अच्छा लगेगा तो फ्रेंड जैसे जैसे मैंने बोला ऐसे आप लोग बनाईए तो बहुत बढ़िया होगा चुटी के दिनों मे नहीं और बेल आइकन दबाईए वीडियो देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्नवाद